नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rajasthan scholarship में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान समाज कल्याण विभाग छात्रवृत्ति योजना 2021-22 के जो न्यू फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं। दोस्तों अगर आपने स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो जल्दी से अपना फॉर्म है जो अप्लाई कर दें, क्योंकि इसकी लास्ट डेट है जो नज़दीक है। दोस्तों इसमें जो आपको फीस वापस मिलेगी वो पूरी की पूरी फीस वापस मिलने वाली है। तो दोस्तों स्कॉलरशिप 2021-22 का नया फॉर्म भरने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो इस बार नए बनवाने पड़ेंगे, तो इस वीडियो में स्कॉलरशिप फॉर्म भरने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत आपको पड़ने वाली है दोस्तों, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स में यहाँ पर है जो इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जिससे आपको फॉर्म भरते समय किसी भी प्रकार की मान लो दिक्कत नहीं आएगी। तो वीडियो 2 से 3 मिनट का रहेगा, वीडियो को एंड तक यानी लास्ट तक पूरा जरूर देखें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल ज़रूर करें, ताकि राजस्थान एजुकेशन संबंधी लेटेस्ट अपडेट आपको हमेशा मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों आपको यहाँ पर सारे ज़रूरी जो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है वो यहाँ पर एक बार से बता देता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपके पास है जो 10th की मार्कशीट होनी चाहिए, क्योंकि एज प्रूफ चाहिए उनको और 10th की मार्कशीट में एज प्रूफ होता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको जाति प्रमाण पत्र की आवश्यकता रहेगी, जो कि आपका है जो जाति प्रमाण पत्र ऑनलाइन बना हुआ होना चाहिए। और दोस्तों नई गाइडलाइंस के अनुसार आपका जाति प्रमाण पत्र है जो आपके जन आधार कार्ड में अपडेट होना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद ही आप अपना जो मूल निवास है वो भी दोस्तों आपके जन आधार में अपडेट होना चाहिए। और दोस्तों अगर आपके पास पुराने जन आधार और मूल दोस्तों अगर आपके पास जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास पुराने हैं तो अभी आप क्या करें, ई मित्र पर जाकर है जो जन आधार की आईडी से अपना जाति प्रमाण पत्र और मूल निवास है जो नया अप्लाई कर दें और वो ही अपडेट करें, ठीक है। और दोस्तों ये भी आपका जन आधार कार्ड से बना हुआ होना चाहिए मूल निवास। इसके अलावा दोस्तों आपके पास अपना पारिवारिक वार्षिक आय प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप बीपीएल की दोस्तों कैटेगरी में आते हैं तो ये आपको बनवाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, यानी कि बीपीएल कैटेगरी वालों के लिए आय प्रमाण पत्र की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर दोस्तों किस किस कैटेगरी की कितनी इनकम है जो होनी चाहिए, इसके लिए मैंने एक दोस्तों प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है और उस वीडियो का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाकर आप वहाँ पर देख सकते हैं और उस हिसाब से है जो अपना इनकम सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण फीस की जो मूल रसीद है वो होनी चाहिए आपके पास, यानी कि जब आप फीस भरते हैं तो ओरिजिनल रसीद आपको है जो अपलोड करनी होगी और उस रसीद में आपको जो भी अलग अलग फीस है उसकी दोस्तों यहाँ पर मदवार रूप से है जो उस रसीद में पूरी डिटेल में होनी चाहिए, तभी आपको है जो पूरी फीस वापस मिल सकेगी। इसके अलावा आपके पास दोस्तों आधार कार्ड होना चाहिए तथा जन आधार कार्ड तो होना बहुत ही अनिवार्य है, वरना आप स्कॉलरशिप का है जो फॉर्म नहीं भर सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि आप स्कॉलरशिप का पेमेंट है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि आप स्कॉलरशिप का पेमेंट किसके अकाउंट में है जो लेना चाहते हैं, तो उसकी बैंक डायरी, मान लो आपका अगर बैंक अकाउंट नहीं है तो आप भामाशाह या फिर जन आधार की जो मुखिया है यानी आपकी मदर का बैंक अकाउंट भी वहाँ पर है जो दे सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक विशेष बात आप लोग ध्यान रखना कि आपका यह जो बैंक अकाउंट है वो जनधन प्रकार का नहीं होना चाहिए और अकाउंट है जो अभी है जो एक्टिव स्थिति में होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा आपके पास गत वर्ष यानी कि अंतिम कक्षा पास की मार्कशीट है जो उसकी भी रिक्वायरमेंट रहेगी। इसके अलावा मान लो आपने किसी वर्ष गैप रखा है तो दोस्तों आपको गैप सर्टिफिकेट भी है जो लगवाना होगा और ये सर्टिफिकेट आप अपनी तहसील में जाकर भी बनवा सकते हैं। इसके बाद आप इन डॉक्यूमेंट के साथ है जो अपनी SSID में जाकर छात्रवृत्ति 2021-22 का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपको पूरी की पूरी फीस है जो वापस स्कॉलरशिप के रूप में मिल जाएगी। दोस्तों किस किस कैटेगरी की कितनी फीस है वो मिलती है वापस, इसके लिए मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना रखा है और उस वीडियो का लिंक भी दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाकर आप ज़रूर देखें। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। Thanks for watching.